नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग now में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दिल्ली में विपक्षी गठबंधन इंडिया ब्लॉक की कोर कमेटी की बैठक होनी है, पर बैठक से पहले ही विपक्ष में जमकर घमासान की खबरें सामने आ रही है। पूरा का पूरा विपक्ष भ्रष्टाचार के मामले में फंस चुका है। आज टीएमसी सांसद Nusrat Jahan से फ्लैट बिक्री घोटाले में पूछताछ कलकत्ता के ED दफ्तर में चल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ Abhishek Banerjee भी फंस चुके हैं। कल Abhishek Banerjee ED के सामने पेश होंगे, तो वहीं mamata banerjee मैदान छोड़ के भाग चुकी है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, mamata banerjee 11 दिनों के लिए विदेश के दौरे पर निकल चुकी है। तो वहीं एक बड़ी खबर lalu yadav से भी जुड़ी हुई सामने आई, जिसमें lalu yadav को land for job scam मामले में बड़ा झटका लगा है। केंद्र ने CBI को केस चलाने की मंजूरी दे दी है। तो वहीं बात करें झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren की, तो वो भी ED की जाल में बुरी तरीके से फंस चुके हैं। वहीं अब विपक्षी गठबंधन इंडिया ब्लॉक में पीएम की दावेदारी को लेकर भी घमासान की खबरें सामने आ रही है। तमाम बड़ी खबरें और अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, एक के बाद एक मुसीबत बढ़ रही है, लेकिन भ्रष्टाचार का मामला सबसे बड़ा मुद्दा है। कैसे भ्रष्टाचार के मामले में विपक्ष के तमाम बड़े नेता फंसते हुए नजर आ रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले जब ये गठबंधन बन रहा था INDIA, तो उसी समय पता चल गया था कि ये चोर लुटेरों का गैंग है जो अपने आप को CBI, ED फर्जीवाड़े से बचाने के लिए एक गठबंधन बनाया है, जो सब मिलकर एक पॉलिटिकल परसेप्शन बनाने की कोशिश करेगा, जो पिछले छह महीने से कर रहा था कि हमें ईडीआई, CBI का डर दिखाया जा रहा है, हमारे खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। यही लोग चौदह पार्टियों के लोग सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचे कि ED हम लोगों को परेशान कर रही है। अब CBI और ED जो आपके खिलाफ मामले चल रहे हैं उसी पे तो कार्रवाई कर रही है। ऐसा भी नहीं है कि ये मामला तत्काल अभी का है। जैसे lalu yadav के खिलाफ चाहे IRCTC घोटाला हो, लैंड फॉर जॉब हो, chara ghotala हो, ये सारे घोटाले पहले के ही हैं। lalu yadav जब रेल मंत्री थे तो IRCTC या लैंड फॉर जॉब घोटाला हुआ, उससे पहले जब मुख्यमंत्री रहे तो चारा खा लिए। ये सारे घोटाले भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने से काफी पहले के हैं।
घोटाले तो पुराने हैं, लेकिन एक्शन ताबड़तोड़ हो रहा है। तो एक एक करके आपसे समझेंगे। पहला lalu yadav का आपने जिक्र किया, तो वो आपसे समझना चाहेंगे, CBI को अब केस चलाने की मंजूरी मिल गई है, अब आगे क्या होगा? क्योंकि बेल पे है lalu yadav, अब मुश्किलें कैसे बढ़ सकती हैं?
देखिए, सबसे पहले तो बेल खत्म होना चाहिए lalu yadav का, और खत्म होगा। एक महीने ज्यादा टाइम सुप्रीम कोर्ट से मिल चुका है सुनवाई के लिए कि एक महीना का और समय दे देते हैं, तब तक lalu yadav कुछ फिट हो जाएं। lalu yadav आजकल मंदिरों का चक्कर लगा रहे हैं, डर है उनके अंदर, क्योंकि ऐसे तो ये मंदिर जाने वाले लोग नहीं हैं, ये सनातन विरोधी लोग हैं, जिसकी शुरुआत सबसे पहले Sonia Gandhi से की जानी चाहिए कि कैसे इंडिया का पूरा जो गठबंधन के नेता हैं और जो पार्टियां हैं वो हिंदू धर्म के विरोधी हैं, सनातन विरोधी हैं। सिर्फ आपातकाल में ही इन्हें हिंदू देवता नजर आते हैं, उनके शरण में जाते हैं। Sonia Gandhi के खिलाफ आज कितना बड़ा गंभीर आरोप लगा है। Ravi Shankar Prasad ने क्या कहा कि ये पूरा का पूरा गठबंधन सनातन विरोधी है, क्योंकि Sonia Gandhi जो कि बेंगलुरु से लेकर मुंबई तक सबको इकट्ठा करने में जुटी हुई थी, इस गठबंधन के सबसे महत्वपूर्ण नेता मानी जाती है, अब तक चुप क्यों है? सनातन के विरोध में बयानबाजी जो हो रही है और उन्हीं के गठबंधन सहयोगी कर रहे हैं उन मामलों में। उदयनिधि स्टालिन ने जो कहा वो सामान्य बात नहीं थी, ये पूरी तरीके से एक कॉन्स्पिरेसी को जन्म देता है कि यहां पर हिंदुओं के खिलाफ एक आक्रामक तरीका अपनाओ। और राहुल गांधी, Sonia Gandhi चुप हैं। ये Ravi Shankar Prasad का,
तभी तो सवाल खड़े हो रहे हैं कि इस तरह से जो कई मीटिंग्स हो रही हैं, सारे विपक्ष के तमाम बड़े नेता जब यहाँ पे इकट्ठा होते हैं, बातचीत करते हैं, तो क्या ये एजेंडा बनाते हैं कि सनातन के खिलाफ जहर उगलो?
क्योंकि ये एजेंडा में है इनके, इसीलिए कहा जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि ये लोग सनातन विरोधी हैं। आप मीटिंग करते हो, आप अपने आप को सो कॉल्ड सेकुलर पार्टी कहते हो। अब पंथ निरपेक्ष पार्टी अपने आप को कहने के बाद आपको ये सोचना चाहिए कि किसी एक धर्म विशेष को टारगेट कर रहे हैं, किन मुद्दों पर प्रताड़ित हो रहा है लोग। धर्म में जातियां हैं तो क्या यहां क्रिश्चियनिटी में जातियां नहीं हैं? क्या यहां मुसलमानों के बीच जातियां नहीं हैं? ये जो कहा जाता है कि जातियां, जातियों की व्यवस्था धर्म के मूल में नहीं है, क्रिश्चियनिटी या इस्लाम के मूल में नहीं है, लेकिन धरातल पर तो है। तो हिंदुओं के जो सनातन धर्म है उसके मूल में जातियां नहीं है, उसके मूल में सिर्फ वर्ग व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था की बात की गई है, जातियों की बात नहीं की गई है। लेकिन धरातल पर आते आते ये सारे जो विभेद होते हैं वो सामने आ जाते हैं जब सारे धर्मों में है। अगर आप हिंदुओं की बात करते हो, इस्लाम की भी करो, क्रिश्चियनिटी की भी करो, कि इन बुराइयों के कारण हिंदुस्तान में एक वर्ग विशेष को, हर धर्मों में एक जाति विशेष को प्रताड़ित होना पड़ रहा है। कई जातियों को हर धर्म में है, इस्लाम में भी शेख, सैयद, खान, पठान जो है सवर्ण माने जाते हैं, और ये जो जितने हैं कुंजड़े हैं, उसके बाद नाई हैं, धोबी है, सारे हैं जातियां उसमें भी, और आपस में शादी विवाह भी नहीं होती है, लेकिन उस पर बात नहीं करेंगे। तो मतलब इनके एजेंडे में है सेकुलरिज्म के नाम पर जातीयता का जहर फिर से भरो और सनातन धर्म को टारगेट करो। इसी पर Sonia Gandhi गिरी हुई है। भारतीय जनता पार्टी ने इसे बड़ा मुद्दा बनाया है, जिसमें ये पिछड़ते जा रहे हैं, बैकफुट पर हैं, और lalu yadav को इन्हीं सारे मामलों के लिए देवघर जाना पड़ रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि lalu yadav अब कितने दिन तक मंदिर जा पाएंगे।
अगर पश्चिम बंगाल चले तो mamata banerjee तो 11 दिन के लिए गायब हो गई हैं, विदेश के दौरे पे हैं, लेकिन उनके दो सांसद बहुत मुश्किल में नजर आ रहे हैं। एक तो कल abhishek banerjee से पूछताछ होगी, दूसरा अभी फिलहाल तो nusrat jahan से फ्लैट बिक्री घोटाले में पूछताछ चल रही है। कितनी बड़ी मुसीबत है ये दोनों नेताओं के लिए, क्योंकि एक तो कोर कमेटी की बैठक होनी है, abhishek banerjee उसमें सदस्य भी हैं।
देखिए, ये जितने सदस्य हैं अभी coordination committee के जितने सदस्य बनाए गए हैं, सबके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप है, चाहे abhishek banerjee हो या tejashwiyadav हो या फिर lalan singh हो या sanjay raut हो या hemant soren हो, एक एक पार्टी के नेताओं को देखें, सबके खिलाफ बड़े-बड़े आरोप हैं। abhishek banerjee ने क्या तर्क दिया? Coordination committee की बैठक होनी है और उस बैठक में चूंकि हम मेंबर हैं तो हम जाएंगे, और उससे पहले 13 तारीख को ही हमारे लिए फरमान आ गया, ED दफ्तर में जाना है।
वो कह रहे हैं कि जानबूझ के तारीख तय हुई है, बीजेपी परेशान।
ये बात हमेशा से हिंदुस्तान में उठता रहा है, ये सवाल पॉलिटिकल पार्टी उठाती रही है, कोई एक्शन हो रहा है CBI ED का, अगर भ्रष्टाचार के मामले में कार्रवाई हो रही है तो कह दो चुनाव आने वाला है इसलिए कर रहे हैं। तो हिंदुस्तान में इसी चुनाव की प्रक्रिया को बदलने के लिए पीएम मोदी ने क्या कहा? वन नेशन वन इलेक्शन। फिर तो ये नहीं कहोगे कि ये चुनावी मुद्दा है, 5 साल में एक ही बार चुनाव होगा, 5 साल तक ये मामला नहीं उठा सकते कि राजस्थान में चुनाव है इसलिए सरकार ऐसा कर रही है, मध्य प्रदेश में चुनाव है, कर्नाटक, ये तो सारे जगह पर चुनाव होते ही रहेंगे, क्योंकि इतने स्टेट का चुनाव होता है, उसके बाद पंचायत का चुनाव होता है, उसके बाद लोकसभा का चुनाव होता है। तो ये चुनाव की प्रक्रिया के साथ एक और मामला है। हम पॉलिटिकली स्ट्रांग हो रहे हैं इसीलिए हमारे खिलाफ कार्रवाई कर रही है, हम बैठक में जाने वाले हैं। तो तुम्हारी बैठक ये जो coordination committee की है ये तो हर 10 दिन के बाद होगी। अभी चुनाव का कंपेनिंग तय करना है, मंच तय करना है, सीट शेयरिंग तय करना है, उसके बाद झंडा तय करना है। पार्टी के सारे एक्टिविटी के लिए इसी coordination committee के लोग तो हैं।
लेकिन आपस में तो कोऑर्डिनेशन नहीं दिख रहा है, क्योंकि coordination committee की बैठक होनी है, पर अब nitish kumar को पीएम बनाने की मांग तेज होती जा रही है।
ये Coordination committee बनाया ही गया है इसलिए कि इन नेताओं को सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि sanjay raut क्या बेल कभी कैंसिल हो जाए, तेज प्रताप, tejashwiyadav जैसे लोग, tejashwiyadav इसमें हैं, tejashwiyadav कभी भी आईआरसीटी घोटाले में चले जा सकते हैं जेल के अंदर। जितने hemant soren के ऊपर इतना गंभीर मामला है, अपनी ही कंपनी के माध्यम से राज्य को लूट रहे थे, क्रशर मशीन मशीन भी लगा रहे थे, ठेका ले रहे थे। तो ये सारे जो coordination committee में हैं, इनको एक शील्ड की तरह रखा गया है कि जब ED का एक्शन हो, सुप्रीम कोर्ट जाओ, कहो कि हम जो चुनावी कैंपेन तैयार कर रहे हैं, हमको परेशान कर रही है सरकार। और जहां तक कोऑर्डिनेशन की बात है, ये तो संभव है नहीं। मुंबई की बैठक हुई, उससे पहले भी पीएम के सारे दावेदार सामने आ गए। अब coordination committee की बैठक होनी है, यानी कि कैंपेन तय करना है और उसमें चेहरा दिखाना है। ये कमेटी बनी क्यों और कमेटी का चेयरमैन किसी को क्यों नहीं बनाया गया? ये कोऑर्डिनेशन का अभाव है तभी बनाया गया। और lalan singh जो खुद ही इस coordination committee के मेंबर हैं, वही बता रहे हैं कि nitish kumar सबसे बड़े दावेदार हो सकते हैं। तो वहां पर जब बैठक होगी वो अपने नेता के बारे में बोलेंगे। यहां तक कि अखिलेश यादव जैसे जो नेता हैं उनको भी पीएम का दावेदार बताया जा रहा है।
बैनर भी लग रहे हैं उत्तर प्रदेश में।
अब राघव चड्ढा जैसे लोग कभी भी ये कह ही नहीं सकता कि केजरीवाल के अलावा इस देश में कोई भी और नेता है जो पीएम का दावेदार हो सकता है। तो सारे पार्टियों के अंदर ये जो अपने अपने पीएम के दावेदार हैं, ये कोऑर्डिनेशन संभव नहीं है। मतलब Sonia Gandhi से लेकर lalu yadav, nitish kumar, mamata banerjee, sanjay raut, ये सारे जो लोग हैं कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं। nitish kumar भी अब दूध के धुले नहीं हैं। ये एम्बुलेंस घोटाला 1600 करोड़ का है, हाई कोर्ट में मामला चला गया है और इनके ऊपर भी कार्रवाई होगी। ये lalu yadav सिर्फ नहीं है बिहार में, nitish kumar अभी तक छुपे हुए थे इस एम्बुलेंस घोटाले में, तो nitish kumar का सीधे नाम आ रहा है, क्योंकि उसी के सांसद जो हैं चंद्रवंशी, उन्हीं के परिवार के लोग इस एम्बुलेंस के टेंडर को लेने वाले हैं, तो आप कैसे बच पाएंगे? तो सारे भ्रष्टाचारी नेताओं पर एक्शन होगा इस बैठक के दौरान, और अगली बैठक जो इंडिया की होगी उससे पहले हो सकता है कि ये कैंपेन के लिए डिजाइन बनाने वाले सारे coordination committee के मेंबर जेल के अंदर हो।
जी, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, arvind kejriwal इन दिनों कहाँ है? क्योंकि दो दिन पहले ये खबर सामने आई थी कि दिल्ली शराब घोटाले में श्रीनिवास सुलू सरकारी गवाह बन चुके हैं, उसके बाद शांति क्यों छाई हुई है?
देखिए, arvind kejriwal अभी इस तरीके से जकड़े हुए हैं, फंसे हुए हैं कि उनको कोई चारा दिखाई नहीं पड़ रहा है। एक तरफ पंजाब में, पंजाब में वो कांग्रेस के खिलाफ बात करते हैं, दिल्ली में स्थिति खराब हो जाती है, कांग्रेस के नेता उनके ऊपर आरोप लगाते हैं। इधर एलजी का इतना ज्यादा दबाव है कि वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी, केंद्र सरकार, एलजी के मामले में उलझे हैं। जी ट्वेंटी में भी उन्होंने कहा कि हमें पैसा ही नहीं दिया गया प्रिपरेशन करने के लिए केंद्र की तरफ से, क्योंकि एलजी ने कहा कि आप अप्रूव नहीं कर रहे हैं, कई मामले अटके पड़े हुए हैं, तो इसलिए उन्होंने अचानक से अपनी आवाज को एलजी तक पहुंचाने का कष्ट किया। तो अभी वो शांत हैं क्योंकि वो देख रहे हैं कि ये आपस में लड़ेगा तो उसके बाद कहीं ना कहीं हमारे पास भी एक मौका होगा कि हम अपनी दावेदारी पेश कर सकें। और इसलिए arvind kejriwal अभी चुपचाप बैठकर देख रहा है, पहले इन लोगों की लड़ाई को, उसके बाद अपनी टीम बनाएगा। और शराब घोटाले में जिस तरीके से एक्शन चल रहा है, अभी मनीष सिसोदिया के बाद नंबर तो आना ही है केजरीवाल की। इसके घर में बैठक हुई, मीटिंग हुई और जो मनीष सिसोदिया का सेक्रेटरी है उसने भी गवाही दी है। अब एक नया गवाह मिल गया। और ये राघव मंगूटा का, ये लोग जो हैं मंगूटा वाले वाईआरएससीपी का, ये सांसद रहे हैं दिल्ली में, केजरीवाल के साथ बैठक हुई है। और जब ये बताएंगे कि केजरीवाल ने हमें ऑफर दिया था कि वहां पर शराब के जो ठेकेदारी चल रही है उसमें इन्वेस्ट करो और पैसा कमाओ, तो ये केजरीवाल के लिए बड़ी आफत है। अब केजरीवाल के लिए भी नंबर आने वाला है lalu yadav की तरह।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर जानकारी के लिए। तो coordination committee की दिल्ली में बैठक होनी है, ये बैठक शरद पवार के घर पे होगी ऐसा बताया जा रहा है। पर बैठक से पहले विपक्ष के तमाम बड़े ऐसे नेता हैं, दिल्ली से लेकर बंगाल, बंगाल से लेकर बिहार, तमाम बड़े ऐसे नेता हैं जो भ्रष्टाचार के मामले में बुरे तरह से फंस गए हैं और कई ऐसे मुद्दे हैं, चाहे वो पीएम की दावेदारी को लेकर हो या एजेंडा सेट करना हो, हर मुद्दे को लेकर विपक्ष का गठबंधन इंडिया ब्लॉक बुरी तरह से फंस चुका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.